हे गाइस नमस्ते everyone welcome back to my channel welcome to another new blog. मैं हूं मौसमी और आप लोग देख रहे हो माय लाइफ माय जर्नी. आप सभी को मेरे और एक ब्लॉग वीडियो में स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब लोग जहाँ कहीं भी है ठीक ठाक है, हम लोग भी ठीक है। आज है संडे, आप सभी को हैप्पी हैप्पी वाला संडे। और अभी जो है सुबह का इलेवन हो रहा था टाइम, अभी से ही मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आई होप कि आज का ब्लॉग आप लोगों को तो अच्छा लगेगा। तो आज मैं मॉर्निंग टू लंच तक आप लोगों के साथ रहने वाली हूँ। वैसे तो आप लोगों के साथ पूरा दिन ही बिताना मुझे अच्छा लगता है, बट ब्लॉग जो है बहुत ही लंबा हो जाते हैं, आप लोग नहीं देखते हो, स्किप कर जाते हो, इसलिए जो है मुझे बहुत ही स्मॉल करके बनाना पड़ता है। तो चलिए आज का ब्लॉग आप लोग देखते रहिए। और देखिए सुबह का जितना सारा काम था, क्लीनिंग डस्टिंग का सब हो गया था मेरा, इवन मेरा नहाना भी हो गया है और पूजा भी कंप्लीट हो गया था। और अभी ना मैं बालों पे लगा रही थी सीरम, और मैं वही आप लोग को दिखा रही थी मामा अर्थ का जो सीरम मैं ट्रेल से परचेस किया था ना, तो आज पहली बार मैं यूज़ कर रही हूँ। तो इसका रिव्यू जो है मैं आप लोगों को आज नहीं दे पाऊँगी क्योंकि आज ही फर्स्ट टाइम मैं यूज़ कर रही हूँ, पता नहीं ये अच्छा होगा या बुरा होगा। तो कुछ दिन यूज़ करने के बाद जो है इसका रिव्यू मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँगी। तो देखिए मेरा तो हेयर केयर हो गया है, अभी मैं करूँगी स्किन केयर। तो देखिए यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं टोनर यूज़ करती हूँ, डाबर गुलाबरी रोज़ वाटर, और उसके बाद लगाऊँगी सिंदूर। तो एक एक करके जो है मैं ये सब करती हूँ, उसके बाद ही मैं जाती हूँ बाकी के दूसरा काम करने। नहाने के बाद ये मेरा डेली का स्किन स्किन केयर रूटीन है। तो देखिए यहाँ पर मेरा सिंदूर लगाना हो गया था और उसके बाद मैं लगाऊंगी सनस्क्रीन। तो मैं लैक्मे का सनस्क्रीन यूज़ करती हूँ। मैं बहुत बार आप लोगों को बता चुकी हूँ, ये जो सनस्क्रीन है बहुत ही अच्छा है। और सनस्क्रीन तो हम लोगों को लगाना ही चाहिए, हम घर पे रहे या बाहर जाए। तो सनस्क्रीन लगाने के बाद जो है मैं लगाऊंगी बेबी लिप का लिप बाम। और अभी विंटर है तो लिप जो है बहुत ही ड्राई हो रहा है, और वैसे मैं समर के टाइम में भी लिप बाम यूज़ करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। तो देखिए ये भी मैंने उस दिन ट्रेल से परचेज़ किया था, तो ये भी बहुत अच्छा है, मैं पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ। और इसके बाद मैं लगाऊंगी वैसलीन बॉडी लोशन। तो मुझे जो है वैसलीन का ही बॉडी लोशन बहुत ज़्यादा पसंद है। और चलिए मैं फटाफट अभी स्किन केयर करूंगी, उसके बाद जाऊंगी ब्रेकफास्ट करने, क्योंकि अभी तक जो है मेरा ब्रेकफास्ट नहीं हुआ है। बेटू और हस्बैंड दोनों का हो गया था ब्रेकफास्ट, वो लोग आज फिर से मैगी खाया था। उन लोगों को मैगी जो है बहुत ही पसंद है, बट मुझे बिल्कुल ही पसंद नहीं है।
हे गाइस, तो अभी जो है इलेवन थर्टी हो रहा था टाइम और अभी तक मेरा ब्रेकफास्ट भी नहीं हुआ है क्योंकि अभी जस्ट सब काम खत्म हुआ है, पूजा भी तो हो गया है। तो अभी मैं ब्रेकफास्ट करने जा रही हूँ और बेटू का ना पढ़ाई हो गया था तो वो अभी देखिए यहाँ पर जो है कार्टून देख रहा था। और पतिदेवा भी गया है मार्केट, तो मार्केट से क्या क्या लेकर आएगा मुझे पता नहीं, तो वो आने की बात ही जो है हम लंच बनाएंगे। अभी चलिए फटाफट जो है ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, बहुत ही भूख लग रहा है और मैं ना पूजा करने के बाद ही ब्रेकफास्ट करती हूँ। तो चलिए चलते हैं किचन पे।
कैप्टन
हम्म।
देखी तो?
तो आज ब्रेकफास्ट में जो है रोटी और उसके साथ मटर का सब्ज़ी। पतिदेव मार्केट से क्या क्या लेके आए? तो ये सरसों का ऑयल, पालक साग, धनिया पत्ता, अरे बाप रे, कैबेज, और क्या क्या है देखते हैं। सीम, बेगन, आलू।
तो ये सब कुछ पतिदेव लेके आया था मार्केट से और मैं थोड़ा सा ही ख़रीदने के लिए बोला था क्योंकि दो चार दिन बाद ही हम लोग जा रही है घर मेरे भाई के शादी में। तो बस ये सब ही हो जाएगा दो चार दिन में। और ये चिकन लेके आया था, मैरिनेट करके रख दिया था मैंने, आलू भी कट कर लिया था, यहाँ पर ऑनियन भी मैंने कट कर लिया था और बाकी का मसाला भी रेडी कर लिया था। तो अभी चलिए फटाफट चिकन को बिठा देते हैं। यहाँ पर जो है मैंने कढ़ाई कढ़ाई पे सरसों का ऑयल डाल दिया था, उसके बाद मैंने यहाँ पर सूखा मिर्च तेज़पत्ता और खड़ा गरम मसाला ऐड कर दिया था और वो जब गर्म हो जाएगा यहाँ पर ऑनियन मैंने ऐड कर दिया था, ऑनियन को ब्राउन कलर करके मैंने फ्राई कर लिया था। उसके बाद आलू भी थोड़ा सा फ्राई कर लिया था और अभी मैं अदरक लहसुन और टमाटो का पेस्ट ऐड कर दिया है और उसके बाद एक एक करके मैं यहाँ पर धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर एंड कश्मीरी मिर्च ऐड कर दिया था। और आप लोग चाहो तो ये सब मसाला जो है पानी में घोल पे घोल पे भी डाल सकते हो, बट मैं जो है आज ऐसे ही डाल दिया था। इसके बाद मैं पानी ऐड किया था। कभी कभार मैं ऐसे ही डाल देती हूँ, नहीं तो कभी कभार जो है पानी में मिक्स कर में करके भी करती हूँ। तो देखिए ऑयल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है, मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो गया था। अभी मैं चिकन को जो मैरिनेट करके रखा था पहले से वो ऐड कर दिया है और धीमे आंच में पकाना है, बाद में हम पानी ऐड करेंगे।
तो जब तक चिकन हो रहा है चलिए बाहर जाके देखते हैं क्या हो रहा है। तो बेटू का जो है haircut हो रहा है, तो वो बिल्कुल ही haircut नहीं करेगा, ज़ोर ज़बरदस्ती से बिठाया है। तो चलिए बाहर चल के देखते हैं। বেবি কি হচ্ছে?
কি হচ্ছে?
এটা কি হচ্ছে তোমার?
haircut কেটেছি।
बेबी का बेबी का haircut स्पेशली जो है मामा के शादी के लिए।
हम्म।
हे गाइस तो चिकन यहाँ पर जो है हो गया है रेडी और अभी एंड पे हम धनिया पत्ता ऐड कर रहे थे तो आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ लंच करने के लिए। तो देखिए यही है हमारा आज का सिंपल सा लंच और जिस दिन चिकन बनता है मैं कुछ भी नहीं बनाती हूँ, सिर्फ़ चिकन करी ही दे के हो जाएगा। और ये इवनिंग का टाइम में मैं पकौड़ा तल रही थी तो आज जो है वेदर तो मैं आप लोगों को बताना भूल ही गई हूँ। यहाँ पर जो है कल से कल मैंने आप लोगों को बताई थी बिल्कुल ही धूप नहीं है, आज भी बिल्कुल धूप नहीं है, बारिश थोड़ा थोड़ा हो रहा है, ज़्यादा नहीं। और इस मौसम में तो पकौड़ा खाना कितना अच्छा लगता है। <laughs> तो देखिए यहाँ पर जो है पकौड़ा हमारा हो गया है रेडी और इसके साथ एक कप चाय होगा तो जम जाएगा। तो पकौड़ा और चाय खाने के बाद जो है मैं ना आई थी थोड़ी देर सोने के लिए, क्योंकि मेरा जो है सिर पे दर्द हो रहा था, बिल्कुल ही अच्छा नहीं लग रहा था। इस मौसम में ना तबीयत जो है ख़राब लगता है और मन भी ख़राब लगता है। धूप नहीं होता तो बिल्कुल ही मैं, मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो इसीलिए मैंने सोचा कि थोड़ी देर रेस्ट करूँगी तो सिर दर्द जो है ठीक हो जाएगा। तो चलिए आज का व्लॉग जो है हम यहीं पर ही एंड करते हैं। आई होप कि आज का व्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा है और अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना और हाँ फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिए। और आप लोग मुझसे किस टाइप के ब्लॉग देखना पसंद करते हो वो भी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। और आप लोग जो है प्लीज़ इस तरह से ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care, see you soon, फिर मिलेंगे एवरीवन।